लखीम पूर्खिरी में डॉक्टर पती ने अपनी डॉक्टर पत्नी की डंडों से पीट-पीट कर हत्या कर दी जिसमें पोलिस ने मृतिका की पती और ससुर को गिरफ्तार कर लिया है पोलिस ने आरोपियों की खिलाफ हत्या का केस दर्च कर उन्हें जेल भीज दिया है तो उत्रपदेश के लखिम पुर्खिरी से यह आपको खबर बता रहे हैं जहां पर एक डॉक्टर पती ने अपनी डॉक्टर पत्नी की हत्या कर दी और इस मामले में पती और ससुर का नाम सामने आया है दोनों को पुलिस ने गरफ्तार कर लिया है बतादे कि डॉक्टर पती ने डंडों से पीट-पीट का अपनी ही पत्नी के मौत के घाट उतार दिया बतादे कि जो पत्नी थी वो भी पेशे से डॉक्टर ही थी इसके बाद पुलिस ने रॉक्टर पती को भी गरफतार किया है, मिर्टका की ससूर को भी गरफतार कर लिया गया है, आरोपियों के खिलाफ हत्या का केस दर्श किया गया है पोलिस ने हत्या का खुलासा किया लाकिन पुर्खेली से ये खबार जुआ पार डंडो से पीट-पीट कर पत्ली के मौत की घाट उतार दिया कोतवाली छेत में एक महिला की उसके पती एवं उसके ही ससुर ने घर में मार पीट करके उसकी हत्या कर दी थी तक पश्चात हत्या करने के पाद घर में एक जो बकसा उनके पास मौजूद था उस बकसे में उसकी डेड बॉडी रखके ये लोग पास में ही अपना ये हॉस्पिटल जो चलाते हैं वहाँ पर ले गए थे वहाँ से बॉडी को इन्होंने एम्बूलेंस में ट्रांसफर किया और गढ़ मुक्तेशोर में ले जाकर उसका महिला का अंतिम संस्कार भी कर दिया जब ये लोग वापस आये तो अपने जुर्म को चुपाने की नियत से इन लोगों के द्वारा कोथवाली में दो दिन के पश्चात महिला के गुमशुद की दर्च कराई जिसमें पती नहीं अपनी पत्नी के आरोप लगाया कि वह कहीं चली गई है